Nurturing excellence.
Good evening everyone, स्वागत है आपका abacus academy में। तो अपना जो चैप्टर चल रहा था CODING DECODING, आज अपन उसका नेक्स्ट पार्ट देखेंगे। भाई इससे पहले अपन ने CODING DECODING का इंट्रोडक्शन देख लिया था, एंड देन अपन ने उसका फर्स्ट टाइप देखा letter to letter coding, and then फिर सेकंड क्लास में अपन ने देखा लेटर टू नंबर कोडिंग। तो आई होप आपको वो दोनों क्लासेस समझ में आई होगी। आज अपन देखेंगे उसका थर्ड टाइप डायरेक्ट कोडिंग। ठीक है भाई, दो टाइप अपने हो चुके हैं और ये थर्ड टाइप अपना डायरेक्ट कोडिंग। देखो जैसा कि यहाँ नाम से ही पता चल रहा है कि अपन ने जब लेटर टू लेटर देखा था तब अपन ने देखा था कि एक लेटर को दूसरे लेटर से डिनोट कर रहे थे, ठीक है, जो कि अलग-अलग मेथड्स यूज में ले रहे थे कि प्लेस वैल्यू या फिर opposite concept. And place value में क्या प्लस माइनस करना या फिर लेटर्स को अरेंज करना। उसके बाद जब सेकंड देखा तो वहां अपन ने एक लेटर को एक नंबर से डिनोट किया था कि सारे जो लेटर्स आ रहे थे उनको नंबर से डिनोट किया था। उसके भी अपन ने अलग-अलग मेथड्स यूज में लिए थे कि डायरेक्ट प्लेस वैल्यू से या प्लेस वैल्यू का सम कर दिया, प्लेस वैल्यू को यूनिट डिजिट बना दिया, या उनके सम को यूनिट डिजिट बना दिया, या उनको रिवर्स करके लिख दिया। ठीक है, अब ये थर्ड डायरेक्ट कोडिंग, तो यहाँ नाम से ही पता चलता है कि डायरेक्ट कोडिंग मतलब यहाँ अपने को डायरेक्ट ही देखना है। और वैसे देखा जाए तो ये सबसे इजी टाइप का कोडिंग होती है डायरेक्ट कोडिंग, क्योंकि यहाँ सिर्फ अपने को कंपेयर करके देखना है एंड देन आंसर कर देंगे, क्योंकि यहाँ अपने को कोई लॉजिक नहीं लगाना होता, कुछ भी प्लस माइनस ऐसा कुछ नहीं करना होता। ठीक, तो यहाँ अपन देखते हैं कि in direct coding the code letters number symbols occur in the same sequence as the corresponding letters occur in the word। यानी कि अपने को जो वर्ड दिया होगा उसके जो लेटर्स होंगे उसी सीक्वेंस में उसके क्या क्या हो सकता है, या तो लेटर से लेटर हो सकता है, नंबर हो सकता है, या कुछ सिंबल हो सकता है, या ये तीनों चीजें हम्म, आएगी। मतलब तीनों लेटर सिंबल एक ही क्वेश्चन के अंदर लेटर सिंबल एंड नंबर तीनों ही भी यूज में ले सकता है। ठीक है, तो यहाँ देखो डायरेक्ट जो कोडिंग है इसके अंदर अपन एलिमेंट्स क्या यूज में लेंगे, एलिमेंट्स यूज में लेंगे यहाँ पे एक तो नंबर्स यूज में लेंगे, लेटर्स यूज में लेंगे एंड सिंबल्स यूज में लेंगे। ठीक है, letters numbers and symbols use में लेंगे यहाँ पे, letters numbers and symbols use में लेंगे। भाई इन तीनों का कॉम्बिनेशन होगा वो ही यूज में लेंगे। ठीक है, तो या क्या यहाँ क्या होगा कि जैसे मान लो एक कोई लेटर दिया हुआ है, उस लेटर से वो क्या बना सकता है, या तो नंबर बना सकता है, या लेटर से लेटर ही बना दे, या फिर लेटर से सिंबल बना दे। ठीक है, एंड या फिर किसी नंबर से बनाएगा अगर ठीक है, जो अपने को जो क्वेश्चन पूछेगा उस क्वेश्चन के अंदर लेटर, नंबर एंड वर्ड तीनों आते हैं। तो नंबर से वो किसी लेटर से डिनोट करे, नंबर को नंबर से डिनोट करे या लेटर, लेटर को सिंबल से। ठीक है, नेक्स्ट है सिंबल की सिंबल से अपन कोई नंबर बना दे या सिंबल से सिंबल या सिंबल से लेटर। ठीक है, तो ये यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि ये इससे क्या बन रहा है। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि एक लेटर को मैं किसी दूसरे लेटर, नंबर या सिंबल से डिनोट कर सकता हूँ, किसी नंबर को एक सिंबल, नंबर या लेटर से, मतलब ये आपस में एक दूसरे को डिनोट करते हैं। लेटर सिंबल को कर सकते हैं, सिंबल नंबर को कर सकते हैं। इसी तरीके से आगे अपन एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो अपन चलते हैं नेक्स्ट कि देखो इसमें किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो ये सबसे इजी होता है, तो समझने में कभी ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। यहाँ देखो अपना फर्स्ट एग्जांपल है कि इन सर्टेन कोड। अब देखो इसमें मैंने कोई वो टाइप नहीं बताया कि किस तरीके से, जैसे लेटर नंबर में मैंने बताया था कि, अ, प्लस में करना, माइनस करना या प्लेस वैल्यू का सम करना, ऐसा ऐसा इसमें कुछ ही नहीं है, क्योंकि यहाँ वो डायरेक्ट ही डिनोट करता है एक लेटर से लेटर, लेटर से नंबर या लेटर से सिंबल। तो यहाँ सिर्फ अपने को उस सीक्वेंस में देखना है, क्योंकि यहाँ एक लेटर जिस लेटर या नंबर या सिंबल को डिनोट करेगा वहीं से डायरेक्ट कर देंगे। ठीक है, जैसा कि यहाँ क्वेश्चन में अपने को एग्जाम्पल में दे रखा है कि in a certain language, in a certain code language R को क्या डिनोट कर रहा है, परसेंटेज। मतलब जो आर है वो किसको डिनोट कर रहा है, परसेंटेज को, ऐसा डायरेक्ट दिया हुआ है वहां पे। एंड ई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, हेज को, ई रिप्रेजेंट कर रहा है हेज को। And D at the rate, D किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एट द रेट को। ठीक है, एंड ठीक है, एंड जो ए है, ए किसको डिनोट कर रहा है, डी को। अब यहां पर ने देखा कि आर परसेंटेज को डिनोट कर रहा है, ई हेज को, डी एट द रेट को और ए डी को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, ऐसा उसने बता दिया कि इसका मतलब ये है, इसका ये। देन आपको बताना है कि इस डेर का क्या होगा, डेर का को, क्या कोड बनेगा, जबकि उसने एक एक लेटर्स का इंडिविजुअली सारे बता दिए थे कि आर का कोड क्या होगा, परसेंटेज होगा, ई का कोड हेज होगा, डी का एट द रेट होगा एंड ए का डी होगा, इस तरीके से। तो यहाँ पर ने देखा कि वहां लेटर्स थे और लेटर्स से इधर सिंबल्स बन रहे थे, यहाँ लेटर को लेटर से भी डिनोट कर दिया उसने। ठीक है, तो जैसा कि मैंने बताया था अभी कि एक लेटर से अपन तीनों कॉम्बिनेशन, मतलब लेटर, सिंबल और नंबर तीनों रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब यहाँ डी पूछा है तो यहाँ से देखो, यहाँ अपने को डायरेक्ट देखना है कि डी से क्या लिख रहा है वो एट द रेट, तो यहाँ अपन लिख देंगे एट द रेट। फिर है ए, ए को क्या लिख रहा है डी, तो यहाँ जाएगा डी। नेक्स्ट दे रखा है आर, तो आर का क्या आ जाएगा परसेंटेज, तो यहाँ लिख दिया परसेंटेज। देन है ई, और ई का क्या आ गया हेज, तो यहाँ लिख देंगे हेज।
इजी है भाई, यहाँ से सिर्फ डायरेक्टली आपको देखना है कि इसको किस, जो एक लेटर है वो किसको डिनोट कर रहा है, उ-, उसी तरीके से यहाँ जो अपने को लेटर्स दे रखे हैं उसका बता देंगे। तो यहाँ अपना आंसर आया है at the rate D percentage hedge, तो यहाँ हो जाएगा अपना option second is correct answer. तो देखो ये जो CODING DECODING के जितने भी टाइप है उनमें से ये सबसे इजी टाइप है। इसमें सिर्फ डायरेक्टली अपने को इन लेटर्स को कंपेयर करना है एंड देखना है कि किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, उसी तरीके से अपन नेक्स्ट आगे कर देंगे, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है कि if Jaipur is written as, कि जयपुर को क्या लिख रहा है वो, जयपुर को रिप्रेजेंट कर रहा है eight at the rate and K B hedge, ठीक है। एंड नेक्स्ट बोल रहा है कि सीकर को क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सीकर को रिप्रेजेंट कर रहा है seven N M at the rate hedge. Then अपने से पूछा है कि इसका कोड बताओ P I J S U R. अब देखो यहाँ क्या होगा कि यहाँ लेटर से देखो क्या आया, नंबर भी आ गया, लेटर भी आ गया एंड सिंबल भी आ गया। तो इसका अपने को पता कैसे चलेगा कि कौन सी टाइप की डायरेक्ट कोडिंग है। डायरेक्ट में आपको यहीं से पता चलेगा कि जो आपको वर्ड दिया होगा उसके जो ये कोड बनाएगा उसमें तीनों का कॉम्बिनेशन होगा, मतलब नंबर, लेटर्स एंड सिंबल्स, ये तीनों आ गए तो समझ जाओ कि ये डायरेक्ट वाली है, ठीक है। फिर भी अगर कंफ्यूजन रहता है तो उसको अपन किस चीज से देख, देख सकते हैं कि यहाँ एक चीज होगी कि जो अपने को जो क्वेश्चन पूछेगा इसके अंदर जो लेटर्स यूज में रहे, हो रहे हैं वो जो पहले कोड बना के देगा उसी के लेटर्स रहेंगे। जैसे यहाँ पी आई जे है तो देखो पी यहाँ यूज में आ गया, आई ये रहा, जे ये रहा, देन है एस यू आर, तो देखो ये रहा एस, ये रहा यू आर, मतलब सारे जो अपने को जो क्वेश्चन पूछेगा उसके जो लेटर्स है उसके लेटर्स इन्हीं में से होंगे जो अपने को पहले दे रखे हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा कैसे चेक कर सकते हो कि देखो यहाँ आर का जो उसने सिंबल यूज में लिया है, क्या लिया था, हेज, ठीक है, आर का उसने हेज लिया था, आर का हेज लिया था, जबकि यहाँ से देखा तो यहाँ भी देखो आर का हेज ले रहा है, सेम ले रहा है। फिर और कंपेयर करके देख सकते हो कि यहाँ देखो ए का क्या दे रखा था, एट द रेट, और यहाँ अगर देखते हो तो ए का यहाँ भी क्या दे रखा है, एट द रेट। तो यहाँ से कंफर्म हो गया भाई एक लेटर को उसने एक ही सिंबल या, ए, नंबर से डिनोट कर रखा है। मतलब यहाँ ऊपर वाले में जो सेम है वही नीचे वाले, मतलब एक लेटर को एक ही सिंबल या नंबर या लेटर जो भी मिलेगा वो एक ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से हो जाता है कि भाई एक को उसने फिक्स किसी चीज से डिफाइन कर दिया है तो अपन वही आगे करेंगे। जबकि अपन जो इससे पहले वाले कर रहे थे, जो लेटर टू लेटर थी, लेटर टू नंबर थी, उसमें ऐसा कुछ ही नहीं था। वहाँ तो एक लॉजिक यूज में ले रहा था कि वो डायरेक्ट प्लेस वैल्यू लिख रहा है तो वो प्लेस वैल्यू लिखेगा, ठीक है, या फिर प्लेस वैल्यू का सम कर रहा है तो सम ही करेगा, इस तरीके से। बट यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ एक फिक्स वैल्यू होती है इनकी। जैसे जे का क्या हो गया, जे का एट हो जाएगा, आई का एंड हो गया, पी का के हो गया एंड यू का बी हो गया, इस तरीके से, ठीक। तो सेम है। तो यहाँ आपने से पूछा है पी आई जे, तो अपन देखते हैं कि पी को क्या डिनोट कर रहा है। यहाँ अपन ने देखा कि पी है वन टू थ्री फोर पे और यहाँ फोर पे क्या आ रहा है के, यानी कि पी का क्या आ गया के, तो यहाँ लिख देंगे डायरेक्टली के, ठीक है। उसके बाद में आई, तो यहाँ से देखा अपन ने कि एक देखो आई यहाँ भी आ रहा है सेकंड पे, एंड आ रहा है और यहाँ भी आई था तो देखो यहाँ भी एंड था, सेम है, तो यहाँ लिख देंगे एंड। देन है जे, तो जैसे यहाँ देखा कि क्या आ रहा है एट, एट से डिनोट कर रहे हैं जे को, तो यहाँ डायरेक्टली लिख देंगे अपन एट, ठीक है। एंड देन नेक्स्ट है एस, एस को देखो यहाँ किससे डिनोट कर रहा है सेवन से, तो अपन भी यहाँ भी क्या कर देंगे एस का क्या लिख देंगे सेवन। देन है यू आर, ये रहा यू आर, दोनों साथ में ये यू आर, और यहाँ देखो क्या है बी हेज, तो यहाँ अपन भी लिख देते हैं बी हेज। तो यहाँ अपने को आंसर मिल चुका अपना, जो अपने को वर्ड पूछा था P I J S U R का, तो यहाँ क्या हो जाएगा K and eight seven B has, K and eight seven B has, तो यहाँ हो जाता है option three is correct answer. इसी तरीके से करना है आपको, डायरेक्टली एक बार पहले देख लेना है कि लेटर से इधर जो अपने को दे रखा है उससे क्या बन रहा है। यहाँ अगर कॉम्बिनेशन बन रहा है तीनों का कि लेटर नंबर एंड सिंबल, तो वहाँ समझना है कि ये कौन सी है, डायरेक्ट वाली है। इसके अलावा फिर ये एक चीज और चेक कर सकते हो कि आपने इसको जो क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, कि ये जिस वर्ड का अपने को पूछ रहा है उसके जो लेटर्स है, ये जो गिवन अपने को वर्ड्स है इन्हीं में से मैच हो रहा है। एंड जैसे आर को यहाँ जो है वही सेम नीचे और कहीं यूज में रहा है तो सेम सिंबल हो रहा है, तो यहाँ से आइडिया हो जाता है। और वैसे इस टाइप के अगर क्वेश्चंस की जैसे ही आप प्रैक्टिस करोगे आपको क्वेश्चन को देखते ही पता चल जाएगा कि ये किस टाइप की है एंड क्या लॉजिक यूज में ले रहा है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि in a certain code language एक पेपर इज रिटर्न एज, इसको क्या बोल रहा है P E double P E R, इसको वो बोल रहा है क्या at the rate hash at the rate at the rate hash ठीक है, ये सिंबल्स अब यहाँ देखो डायरेक्टली अपने को पता चल गया कि लेटर से यहाँ पे सिंबल्स यूज में ले रहा है, तो सिंबल्स ले रहा है मतलब कौन सी होगी फिर डायरेक्ट वाली। और यहाँ अपने को प्लेस वैल्यू की वो कुछ ही नहीं करने की, यहाँ प्लेस वैल्यू लिखने की जरूरत पड़े ऐसा कुछ ही नहीं है। यहाँ तो डायरेक्टली अपन बस देखेंगे, कंपेयर करेंगे एंड आंसर कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट बता रखा उसने कि एम को वो क्या बोलता है, एम को वो बोलता है क्वेश्चन मार्क एंड स्टार, ठीक है। देन हाउ इज पैम्पर को क्या बोलेगा वो, ठीक है। तो यहाँ से ये तो फिक्स हो चुका है कि ये कौन सी हो है, डायरेक्ट वाली है। यहाँ देखने से ही पता चल गया अपने को। यहाँ देख सकते हो कि देखो यहाँ पी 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 थ्री टाइम आया है और यहाँ देखो एट द रेट थ्री टाइम आ गया, मतलब एक पी को सेम सिंबल मिला है, डबल ई आ रहा था तो देखो यहाँ हेज हेज आ गया, ठीक है। तो पी को एट द रेट डिनोट कर रहा है, ई को हेज डिनोट कर रहा है एंड आर को भाई यहाँ तो लेटर्स ही तीन ही यूज में लिए गए थे, बाकी तो सेम थे। एंड यहाँ देखते हो कि ए को ये डिनोट कर रहा था, आई को ये डिनोट कर रहा था एंड एम को ये डिनोट कर रहा था, ठीक है। अब अपने से जो क्वेश्चन पूछा है उसमें देखते हैं कि इसके जो लेटर्स हैं वो लेटर्स इसी में से है क्या। देखो P A M P E R, तो देखो पी है, ए है, एम है, नेक्स्ट पी है, ई आर, सारे हैं, ठीक है। तो ये डायरेक्ट वाली है। अब यहाँ से कंपेयर करो कि पूछा क्या आपने इसको पी ए एम, तो देखो यहाँ पी का क्या था एट द रेट, तो यहाँ पर लिख देंगे एट द रेट। देन है ए, तो देखो यहाँ ए को क्या बोल रहा है, ये ऐसा कुछ सिंबल है। देन है एम, एम को क्या बोल रहा है वो, एम को बोल रहा है स्टार, तो ये बना देते हैं। देन है पी, तो पी का फिर से नेक्स्ट वही आ गया एट द रेट, एंड है ई आर, ठीक है। वहां अब अपने को ई आर का बताना है और देखो ये ई आर साथ में, ई आर का क्या बन रहा है यहाँ पे हेज, तो ये आ गया अपना। तो यहाँ अपन ने देखा कि अपने को जो दो वर्ड दिए हुए थे उनके जो सिंबल्स दिए हुए थे उन्हीं को अपन ने कंपेयर करके जो अपने से पूछा था उसका जब देखा तो यहाँ अपने को आंसर मिलता है option one is correct answer. तो ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे आपके, ठीक है। एंड ये बहुत ही इजी टाइप के हैं, यहाँ बस डायरेक्टली आपको कंपेयर करना है एंड आंसर करना है, कोई लॉजिक वॉजिक कुछ नहीं लगाना है। यहाँ तो सिर्फ देखना है अच्छे से, क्वेश्चन को ध्यान से देख के जरूर करना है। अगर ध्यान से नहीं देखोगे क्योंकि इसमें अजीब से सिंबल्स कुछ भी यूज में ले लेगा और वहां अगर कंफ्यूजन हो जाता है तब दिक्कत हो सकती है। बाकी अपने को लॉजिक कुछ भी यूज नहीं करना इसमें, इस टाइप के क्वेश्चंस में बस ध्यान से देखने की जरूरत है, ठीक है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट है in a certain code language is P his has. अब देखो यहाँ जैसा अभी अपन ने पहले देखा कि यहाँ पे डायरेक्ट एक वर्ड से कोई कोड भी बनाया हुआ आ सकता है या फिर ऐसे इंडिविजुअली एक एक लेटर्स का भी दे सकता है, ठीक है। दोनों टाइप के आते हैं कि पी को वो कर रहा है हेज से डिनोट, ए को कर रहा है परसेंटेज से, सी को कर रहा है एफ से एंड ई को कर रहा है वो रिप्रेजेंट एट द रेट से, ठीक है। देन अपने को पूछा है कि हाउ इज पेस का कोड क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ अपने को देखो डायरेक्टली दे रखा है, तो यहाँ तो कुछ कंपेयर करने की या ऐसा कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट बोल दिया कि पी को मैं ये बोलता हूँ, ए को ये बोलता हूँ, सी को ये बोलता हूँ, ई को ये बोलता हूँ, तो पेस का बताओ। तो देखो यहाँ फर्स्ट आया था पी, तो पी का लिख दो हेज, देन है ए, ए का हो गया परसेंटेज, देन है सी ई, सी का हो गया F and at the rate, तो यहाँ एफ एट द रेट ये हो जाएगा बस डायरेक्टली। मतलब इस टाइप के क्वेश्चंस में तो एक मिनट से भी कम टाइम में आप इजीली कर सकते हो। तो यहाँ हो जाएगा option 3 इज करेक्ट आंसर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखो एक अपन ने देख चुके हैं कि या तो इंडिविजुअली एक एक लेटर्स का कोई सिंबल दिया हुआ था तो वहां तो डायरेक्टली कर दिया, या फिर एक वर्ड दिया हुआ था उसका कोई कोड बना के दिया था तो वहां से भी अपन ने देख लिया कि अपन उसको कंपेयर करके देख लेते हैं पहले, ठीक है। एंड ये चीज चेक कर लेते हैं कि जो अपने को लेटर्स या जो वर्ड पूछा है उसके लेटर्स उनमें मैच हो रहे हैं क्या, ठीक है। एंड एक इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि आपके पास एक ऐसी टेबल बनी हुई आएगी जिसमें देखो ऐसा लिखा हुआ आएगा कि सेवन, सेवन को कौन डिनोट कर रहा है, हेज, 2 को एट द रेट, 5 को एन, 6 को पी, 8 को एस, 1 को एन, 3 को एन, 4 को परसेंटेज, 0 को प्लस, 9 को ए, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ डायरेक्टली दिया हुआ है, ऐसी एक टेबल बनी हुई भी आ सकती है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं कई बार कि यहाँ टेबल बनी हुई आएगी और उसमें डायरेक्टली दिया हुआ होगा कि कौन किसको डिनोट कर रहा है। देन यहाँ देखो दिया हुआ है कि in a given below are the capital letters in the first line and the symbols in the second line, ठीक है। Symbols and letters are codes for each of each other, मतलब एक दूसरे के कोड है। यहाँ नीचे वाले से भी पूछ सकता है कि जैसे सिंबल्स दे दे और फिर पूछे कि इनसे क्या बनेगा, ठीक है। Choose the correct code for the given letters. अब अपने से क्वेश्चन क्या पूछा है, ये वाला पूछ रहा है क्वेश्चन कि 97513 का कोड क्या होगा। तो यहाँ तो डायरेक्टली दिया हुआ है, बस यहाँ से देखो और डायरेक्ट आंसर लिखो। इसमें तो अपने को कोई लॉजिक, कोई प्लस माइनस, कोई प्लेस वैल्यू, कुछ किसी की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली यहाँ से देखेंगे टेबल को एंड आंसर कर देंगे। देखो 9 को क्या कर रहा है वो, ए से डिनोट कर रहा है तो ए, देन है 7, तो 7 का क्या हो जाएगा हेज। नेक्स्ट दे रखा है 5, 5 का क्या हो गया एन, देन है 1, तो 1 का क्या हो जाएगा ये वाला सिंबल एन, 3 और 3 को क्या कर रहा है एंड से, तो ये आ गया ए हेज एन सॉरी ये एंड था, आर नहीं है, मैंने आर के जैसे यहाँ एंड, ठीक है। तो यहाँ हो जाता है आपका option one is correct answer. अगर इस इस टाइप के टेबल वाले क्वेश्चन आते हैं तो वो तो बहुत ही ज्यादा इजी होते हैं भाई, टेबल से ही अपने को डायरेक्टली कंपेयर करना है, आंसर लिखना है, बस खत्म, ठीक है। तो ये समझ में आया होगा आपको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो सेम टाइप का है कि एक टेबल बनी हुई है एंड उसके सिंबल्स बने हुए हैं एंड देन अपने से पूछा है कि seven five six eight six zero का क्या होगा, seven five six eight six zero का। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि सेवन को क्या डिनोट कर रहा है। यहाँ तो बहुत ही इजी है, बस डायरेक्टली टेबल को देखना है आपको और जो सिंबल या लेटर्स या नंबर्स जो भी होंगे उसको देख के लिख देना है। तो यहाँ सेवन था, सेवन का हेज आया तो यहाँ लिख देंगे हेज। देन है फाइव, तो फाइव का क्या हो गया एन, देन है सिक्स, तो सिक्स का क्या हो जाएगा पी, देन दे रखा है एट सिक्स जीरो, तो एट का क्या हो गया एस, देन नेक्स्ट है सिक्स, तो सिक्स का फिर से पी हो गया, एंड जीरो जीरो का क्या हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो यहाँ क्या आया has N P S P plus, तो यहाँ हो जाता है अपना option second is correct answer. तो टेबल वालों को तो आराम से कर सकते हैं, बस जो जिसका पूछा है बाकियों को औरों को देखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन पे चलो कि, कि किस किन किन नंबर्स या लेटर्स का पूछा है और उनको कौन डिनोट कर रहा है, डायरेक्टली लगाओ, मिल गया आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट दे रखा है is if able is written as, कि अगर एबल को, एबल किसको डिनोट कर रहा है फाइव थ्री टू फोर, ठीक है, and bingo B I N G O, bingo को कौन डिनोट कर रहा है three six one seven eight, then bangle, bangle को, को कोड क्या होगा, ठीक है। मतलब यहाँ आपने को दो वर्ड दिए हुए थे, उनके कोड बना के दे दिए, एंड नेक्स्ट अपने से एक वर्ड का पूछ रहा है कि इसका कोड क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ देखो, अब यहाँ देखो डायरेक्टली लेटर से नंबर ही बना रखे हैं इसने, कुछ सिंबल्स या लेटर्स नहीं आए, डायरेक्ट लेटर से नंबर आए, तो अपन यहाँ भी जा सकते हैं कि ये तो नंबर वाली है क्या, बट इसका अपने को पता किसे चलेगा कि अगर एक ही प्लेस वैल्यू देखते हो तो वन होती है, यहाँ फाइव है, भाई एक लेटर का एक डिजिट हो रहा है, ये तो कंफर्म हो गया, लेकिन यहाँ वन से फाइव बना है तो ये तो यूनिट डिजिट में नहीं है। मान लो प्लस फोर करे तो टू बी की होगी प्लेस वैल्यू टू, तो फोर प्लस करेंगे तो सिक्स आना चाहिए था, बट यहाँ थ्री लिखा है, बट यहाँ अब इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है कि एक लेटर से डायरेक्टली नंबर ही बन रहा है, तो उस चीज को कैसे देखोगे? फर्स्ट तो अपन ये देखेंगे कि इन दोनों में कोई कॉमन लेटर है क्या। जैसे ए नहीं है, बी, इसमें भी बी है एंड इसमें भी बी है, और इसका यहाँ कोड देखते हैं तो देखो क्या आ रहा है 3, और यहाँ क्या आ रहा है 3, यानी कि जो लेटर्स थे उनका कोड सेम आया। नेक्स्ट इसके अलावा और कोई कॉमन नहीं है। बट ये चीज देखनी है फिर कि अपने से जो क्वेश्चन पूछा है उसके लेटर्स देखो, ये सारे इन दोनों जो दो वर्ड अपने को दिए होंगे, जो दो वर्ड्स के जो कोड बना के देगा उन्हीं में से मैच हो रहे होंगे। अगर उनसे बाहर का है तो अब अपन नंबर पे जाएंगे। फिर अगर उन्हीं का है जैसे बी ए एन, तो यहाँ देखो बी बी है, ए बी है, एन बी है, देन है जी एल ई, तो देखो यहाँ जी भी है, एल भी है, ई भी है। मतलब जो अपने को जिस वर्ड का अपने को कोड पूछा है उसके जो लेटर्स है वो उन्हीं में से मैच होंगे जो कि अपने को गिवन है। जो गिवन वर्ड है जिनके कोड्स बना के पहले दिए उन्हीं में से होंगे। तो यहाँ डायरेक्टली कंपेयर करना है कि बी का क्या है, 3 है, तो यहाँ बी का लिख देंगे डायरेक्टली 3। देन है ए, यहाँ देखो ए को कौन डिनोट कर रहा है 5, तो यहाँ लिख देंगे अपन 5। देन है एन, तो एन को कौन डिनोट कर रहा है, यहाँ एन को डिनोट कर रहा है 1, तो यहाँ आ गया 1। देन है जी एल ई, ठीक है, तो यहाँ जी को कौन डिनोट कर रहा है 7, तो लिख देंगे 7। एंड नेक्स्ट है एल ई, तो एल ई का क्या हो जाएगा यहाँ पे 2 4। तो यहाँ आपका आंसर क्या हो जाता है 3 5 1 7 2 4, 3 5 1 7 2 4। तो यहाँ हो जाता है आपका ऑप्शन 4 इज करेक्ट आंसर। तो ये डायरेक्ट कोडिंग में नंबर से जो नंबर वाली जो कोडिंग देखी थी अपन ने, लेटर टू नंबर कोडिंग, और ये डायरेक्ट कोडिंग, इसमें डिफरेंस यही है कि यहाँ अपन ये देख सकते हैं एक तो कि इस एक जब कॉमन लेटर आ रहे हैं तो उनके कोड सेम हो। फिर मेजर डिफरेंस ये होता है कि जो लेटर्स, जो वर्ड अपने को पूछा है उसके अंदर जो लेटर्स यूज हो रहे हैं वो लेटर्स सारे इन्हीं वर्ड से होंगे जो कि अपने को गिवन होंगे। यहीं से आपको आइडिया हो जाएगा कि ये तो डायरेक्ट वाली है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में फिर से देखो आपको एक टेबल दे रखी है जिसमें कुछ नंबर दे रखे हैं, उन, उन नंबर्स को किसी सिंबल, सिंबल लेटर या नंबर से डिनोट कर रहे हैं। और यहाँ आपको पूछा है कि 3 2 4 6 1 2 का कोड क्या होगा। तो यहाँ तो अपने को कुछ कंपेयर या ऐसे देखना ही नहीं है भाई, यहाँ तो अपने को ऐसा कुछ करके ही नहीं देखना है कि ये लेटर टू लेटर या लेटर टू नंबर ऐसा भी कुछ हो सकता है कि टेबल दी हुई है, टेबल वाला तो डायरेक्टली जहां टेबल आ गई मतलब वो डायरेक्ट कोडिंग ही है। तो यहाँ देखते हैं कि 3 को कौन डिनोट कर रहा है, एंड, तो लिखेंगे एंड। देन है 2, 2 को एट द रेट, देन है 4, तो 4 को कौन डिनोट कर रहा है परसेंटेज, देन है 6, तो 6 का है पी, देन है 1, 1 को कौन डिनोट कर रहा है ये, एंड 2, 2 का हो गया फिर से एट द रेट।
तो ये अपना आंसर आ गया, जो यहाँ सिंबल मिलेंगे डायरेक्टली यही आंसर है अपना। तो इजीली देखते हुए कि कौन सा ऑप्शन आ रहा है अपना, यहाँ रहा अपना option 1 is correct answer. Table वाले में तो अपने को कुछ भी मतलब दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, बस ध्यान से देखना है कि कौन सा किसका कोड है, बस देखने में जरूर अगर मिस्टेक कर दोगे तो गलती हो जाएगी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट दे रखा है if if in a code language, कि एक कोड लैंग्वेज के अंदर अगर 3 4 5 6, इसको क्या बोलते हैं, रो, आर ओ पी ई। इस बार उल्टा किया है उसने, नंबर से लेटर्स बनाए, क्योंकि ये तो डायरेक्ट वाली है, इसमें तो मैंने पहले भी बताया कि एक लेटर को नंबर से, लेटर को सिंबल से, या लेटर को किसी लेटर से, तीनों से डिनोट कर सकते हैं, या फिर किसी नंबर को भी लेटर से, सिंबल से या नंबर से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दे रखा अपने को कि 15526, इसको बना रखा है apple, A double P L E, ठीक है। तो यहाँ जो नंबर्स थे उनके लेटर्स बना रखे डायरेक्टली। अब अपने से जो पूछा है वो लिखते हैं कि किसका पूछा है, 5 4 6 1 3 का बताना है आपको कोड की इसका कोड क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ तो देखो नंबर से लेटर्स बन रहा है, तो वैसे ही कुछ करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली पता चल गया कि ये कौन सी है, डायरेक्ट वाली कोडिंग है। इसके अलावा और देख सकते हो कि यहाँ नंबर जो कॉमन नंबर आ रहे हैं आपके, उनसे भी आप चीज, ये चीज समझ सकते हैं कि देखो यहाँ 5 आ रहा था, यहाँ भी 5 है, यहाँ भी 5 है, ठीक है। एंड यहाँ इनके कोड देखे अगर तो देखो यहाँ भी पी था, पी है, पी है, मतलब ये डायरेक्ट वाली होगी। और अपने से जो नंबर जो पूछा है उसमें है 5 4 6 1 3, तो देखो यहाँ 5 भी है, 4 भी है, 6 भी है, 1 भी है, 3 है, सारे के सारे जो, जो अपने को क्वेश्चन पूछेगा इसकी मेन मतलब अपन देखना चाहिए कि इन क्वेश्चंस को अपन कैसे पता करें कि ये कौन सी वाली कोडिंग है। तो यही होता है इसका मेन कि जो अपने को पूछेगा उसके सारे लेटर्स नंबर्स वो इसके अंदर ही रहेंगे, जो अपने को जो दो पहले से कोड बना के देगा उन्हीं के रहेंगे, बाहर से नहीं रहेगा। अगर बाहर से तो फिर वो लेटर वाला या नंबर वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं कि 5 4, तो देखो 5 का कोड क्या था, पी था, तो यहाँ डायरेक्टली लिख देते हैं पी, देन है 4, तो 4 का कोड क्या हो जाएगा, ओ, तो यहाँ से लिख देते हैं ओ, देन है 6, तो 6 का कोड देखो यहाँ से भी देख सकते हो तो ई है, और यहाँ से अगर देखोगे तो भी ई है, मतलब 6 का कोड क्या आ रहा है, ई आ रहा है, तो यहाँ लिख देते हैं ई, देन है 1 3, तो देखो ये फर्स्ट में 1 है और 1 को कौन डिनोट कर रहा है, ए, तो यहाँ डायरेक्ट लिख देते हैं ए, एंड 3, इसमें भी स्टार्टिंग का 3 है तो यहाँ हो जाएगा आर, तो यहाँ आपका आंसर हो जाता है P O, P O E A R, option 3 is correct answer.
तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये बहुत इजी है, आराम से बस इनको कंपेयर करो, देखो एंड आंसर बस। यहाँ कोई भी अपने को लॉजिक वॉजिक कुछ लगाने की जरूरत नहीं है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में फिर से अपने को एक टेबल दे रखी है, तो टेबल वाले में तो डायरेक्टली बस कंपेयर करो भाई, यहाँ तो डायरेक्ट टेबल दी हुई है, मतलब एक लेटर को एक सिंबल या नंबर कुछ भी डिनोट करेगा। तो यहाँ दे रखा है देखो H E I G S T, height का क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ अपन देखते हैं कि देखो एच का क्या डिनोट कर रहा है, इक्वल्स, तो यहाँ डायरेक्टली लिख दो कि एच का क्या हो गया, इक्वल्स। देन है ई, तो ई को क्या हो रहा है, ई का आ रहा है हेज, तो लिखो हेज। देन है आई, और आई का क्या आ रहा है, एंड, तो आ गया एंड। देन है जी, तो जी का भी क्या आ गया, परसेंटेज। देन है एच टी, तो एच का फिर से इक्वल एंड टी का क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ आपको आंसर डायरेक्टली मिल गया। बस जो टेबल वाले क्वेश्चन होंगे उनमें तो डायरेक्टली लिख देना है। तो यहाँ आएगा आपका equal age and percentage equal and question mark, तो यहाँ हो जाएगा आपका option three is correct answer, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट वाला फिर से अपने एक टेबल का ही है, ठीक है। एंड यहाँ जो लेटर्स दे रखे हैं उन लेटर्स के कुछ सिंबल नंबर या फिर लेटर्स लिखे हुए हैं, ठीक है। और जैसे क्वेश्चन में ऊपर भी लिखा हुआ कि in certain code language the following letters are coded as assigning signs, कि यहाँ जो ये लेटर्स हैं ये किसी साइन से असाइन किए हुए हैं, एंड देन आपको बताना है कि इसका क्या होगा, गोस्ट का, ठीक है। तो यहाँ अपन देखते हैं कि जी को कौन डिनोट कर रहा है, परसेंटेज, तो यहाँ डायरेक्ट लिख दो परसेंटेज, ठीक है। देन है एच, एच का क्या है, इक्वल, तो लिख दिया इक्वल। देन है ओ, तो ओ का कोड क्या हो जाएगा, यहाँ से दे रखा है ये। देन है एस, एंड एस का क्या आ रहा है, एंड टी क्वेश्चन मार्क। मतलब यहाँ सिंबल्स कुछ भी आ सकते हैं, तो बस उनको अपने को तो देखना है कि कौन सा सिंबल्स है, इनको बस देखना जरूर ध्यान से। आपको अगर ध्यान से नहीं देखा और इधर उधर कर दिया तो गड़बड़ हो सकती है। बाकी इनमें लॉजिक अपन को कुछ भी यूज में नहीं लेना है, ठीक है। तो यहाँ ज्यादा माइंड लगाने की जरूरत नहीं है, बस ध्यान से देखने की जरूरत है, ठीक है। तो यहाँ आपका देखो आंसर हो जाएगा परसेंटेज इक्वल, यहाँ हो जाएगा ऑप्शन सेकंड इज आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में दे रखा आपको कि if code P is denote by seven, कि पी को क्या डिनोट कर रहा है, पी को डिनोट कर रहा है सेवन, ठीक है। एंड एक्स बाई नाइन, एक्स को कौन डिनोट कर रहा है, नाइन कर रहा है। एंड एम को क्या कर रहा है, फाइव, तो एम का लिख देंगे अपन फाइव। देन दे रखा है जेड, तो जेड को कौन कर रहा है, एट।
ठीक है। एंड एल बाई ट्वेल्व, एल को कौन डिनोट कर रहा है, ट्वेल्व, एंड टी का है वन, ठीक है। तो ये सारे लेटर्स के दे दिए और इनको जो डिनोट कर रहा है वो नंबर्स दे दिए कि कौन से लेटर्स को कौन सा नंबर डिनोट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ इंडिविजुअली एक एक लेटर्स का देख लिया, तो यहाँ तो डायरेक्टली क्वेश्चन को देखते पता चल गया कि ये तो डायरेक्ट कोडिंग है, क्योंकि यहाँ एक एक इंडिविजुअली एक एक लेटर्स का बता दिया कि ये लेटर इस कोड को डिनोट करता है। देन अपने को जो पूछा है वो है Z L T P X M, इसका कोड क्या होगा। एंड ये देखो कि इसके अंदर जो अपने को जो पूछेगा उसके लेटर सारे इनमें मैच हो रहे हैं, तो डायरेक्टली बस यहाँ से देखना है अपने को तो कि कौन सा लेटर का कौन सा कोड है और डायरेक्टली लिख दो। तो यहाँ देखो जेड, जेड को कौन डिनोट कर रहा था, एट, तो लिख देंगे एट। देन है एल, तो देखो एल को कौन डिनोट कर रहा है, टू, तो यहाँ लिख देंगे टू, ठीक है। देन है टी, तो यहाँ से देखेंगे अपन कि टी को कौन डिनोट कर रहा है, वन, तो यहाँ डायरेक्टली लिख देंगे वन। देन है पी, एंड पी को कौन डिनोट कर रहा है, सेवन, तो लिख देंगे सेवन। देन है एक्स एम, तो देखते हैं कि एक्स को कौन डिनोट कर रहा है, नाइन, तो यहाँ से अपन लिख देंगे नाइन। एंड नेक्स्ट लास्ट है एम, तो एम को कौन डिनोट कर रहा है, फाइव, तो यहाँ से लिख देंगे फाइव। तो इजी था भाई, यहाँ से जैसे मैंने तो यहाँ पे ये लिखा है, वैसे आपको लिखने की जरूरत नहीं है भाई, यहाँ डायरेक्ट पता चल रहा है आपको क्वेश्चन में। जैसे आपके अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है ये, तो आपको इसे लिखने की, लिख के देखने की क्या जरूरत है, डायरेक्टली पता है कि पी का क्या हो गया, सेवन हो गया, एक्स का नाइन हो गया, इस तरीके से। एंड जो अपने को जो पूछा है ये देख लो कि इसके सारे लेटर्स इनमें जो अपने को गिवन जो लेटर्स है उन्हीं में है क्या, और डायरेक्टली, डायरेक्टली लिख देंगे कि जेड का एट है, देन एल का टू, टी का वन, पी का सेवन, एक्स का नाइन एंड एम का फाइव। तो अपना आंसर हो जाता है eight two one seven nine five, option four is correct answer, ठीक है। तो इजी है, डायरेक्ट कोडिंग सबसे इजी टाइप का है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट में फिर से एक टेबल दे रखी है, in a certain code language the following letters are coded at assigning signs, कि ये जो लेटर्स दे रखे हैं ये किसी साइन को असाइन कर रहे हैं। अपन भी देख रहे हैं कि यहाँ ए का प्लस है, सी का एट द रेट है, मतलब यहाँ इनको एक लेटर्स को एक साइन असाइन कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ अपने को बताना था कि बोस्ट का क्या हो जाएगा, बोट का बी ओ ए एस टी, ठीक है। तो यहाँ अपन देखते हैं भाई, यहाँ तो अपने को कुछ लॉजिक तो लेना ही नहीं है, डायरेक्टली बस कंपेयर करके देखना है कि जो लेटर्स पूछ रहा है उस लेटर्स का क्या कोड से असाइन किया गया है उसको। तो यहाँ देखा कि अपन ने बी, तो बी को क्या कर रहा है, ये ग्रेटर देन वाला तो ये लगा दिया, देन ओ, ओ को क्या आ रहा है, ये ब्रैकेट का साइन, देन ए, तो ए का हो जाता है प्लस, देन देर का एस, तो एस का क्या आ रहा है, एंड टी, टी का क्या आया, तो ये साइन लिख दिया अपन ने, ये आ चुका है अपने को। भाई जो अपने को लेटर पूछा था ये सारे ऊपर दिए हुए हैं और उनके साइन असाइन किए हुए हैं, तो डायरेक्टली लिख देंगे तो ये अपना आंसर हो जाएगा option one is correct answer.
तो देखो जो अगर ऐसी मैट्रिक्स बनी हुई आती है या टेबल बनी हुई आती है वो तो बहुत ही इजी है, बस डायरेक्टली आपको देखना है, क्वेश्चन पे जाना है बस आपको तो डायरेक्टली कि कौन से वर्ड का पूछा है, एंड ऊपर से देखो और आंसर लगाओ, बस इजी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो यहाँ अपन ने जो डायरेक्ट, अ, CODING DECODING का जो थर्ड पार्ट था आज वो अपन ने देख लिया है। इससे पहले अपन दो पार्ट देख चुके थे, letter to letter coding and letter to number coding. अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं तो पहले आप वो जाके देखो, ठीक है, क्योंकि CODING DECODING के वो ही मेन पार्ट है, ज्यादा क्वेश्चन उन्हीं से आते हैं, डायरेक्ट वाले से तो आ भी सकता है, वैसे क्वेश्चन आते हैं लेकिन इसके चांसेस थोड़े कम रहते हैं। डायरेक्ट कोडिंग के चांसेस उनके ज्यादा रहते हैं जो letter to letter and letter to number coding है। एंड डायरेक्ट वाली तो बहुत ईजी है, ये भी आपको देख लेनी है, ऐसा नहीं है कि इसको छोड़ दोगे फिर उनके देखने के चक्कर में, लेकिन वो तो ज्यादा अच्छे से समझनी है कि उनसे तो क्वेश्चन आते ही आते हैं, इससे चांसेस थोड़े कम रहते हैं, बट इसको समझना ईजी होता है। अगर ये आज वाली क्लास भी आप अच्छे से देख लोगे तो भी आप इजीली कवर कर जाओगे, चाहे आप किसी भी लेवल का एग्जाम दो, आप चाहे किसी भी लेवल का एग्जाम दो, आप जो मैं यहाँ जो क्लास ले रहा हूँ इनको अगर आप अच्छे से समझ लेते हो तो आप किसी भी लेवल का एग्जाम दो, आप इजीली कवर, कवर कर जाओगे उनको। बस आपको थोड़े से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होगी, जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी मैं आपको मैं करवाऊंगा आपको, ठीक है, जो मैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा वो ही कर लोगे तो भी काफी होगा। तो आज जो अपन ने पढ़ा डायरेक्ट कोडिंग आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, एंड अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब मिल ले, ताकि जैसे ही हमारी कोई वीडियो आए तो आप तुरंत उसको देख लो। ओके, एंड आपकी जो तैयारी चल रही है उस तैयारी को आप अच्छे से कर सको, उसमें हमारी भी कोई हेल्प हो उसके, भाई हम आप ही के लिए ये सारी जो क्लासेस बना रहे हैं वो आप ही के लिए बना रहे हैं, ताकि आप ये जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसको क्रैक कर जाएं। ओके, तो मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास के साथ। Okay, thank you, bye.
For free study material join our Telegram channel. For more updates and continuous learning, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the video. Sainik School and military schools offline and online courses are available at minimal cost.